RD SHARMA solution देख रहे हैं, CLASS 12 है ये, CHAPTER 2 है Functions, Exercise है 2.2। सवाल संख्या 1, find the gof and fog, और जिसमें एफ दिया है आपको, ये दिया है are to are, और साथ में जो जी है, यानी कि दो फंक्शन है आपके पास, एक फंक्शन एफ है और जो एफ फंक्शन का दिया है ये रियल नंबर इसका डोमेन है, कोडोमेन भी रियल नंबर है। जी जो फंक्शन है इसमें भी डोमेन और कोडोमेन आपका रियल नंबर दिया हुआ है। अब इसमें तकरीबन आपके पांच छह पार्ट्स हैं इसमें, तो एक एक करके देखेंगे। पहला जो है एफ एक्स और जी एक्स, तो बाकी भी इसी तरीके से होंगे, तो इसको अच्छी तरीके से समझिए। एफ एक्स और जी एक्स, तो जब हम गॉफ निकालते हैं जी ओ एफ, तो इसके मायने ये होते हैं कि आप जी ऑफ एफ एक्स निकाल रहे हैं। तो सबसे पहले आपको क्या करना होगा कि एफ एक्स को निकाल के या एफ एक्स को जी में रखना होगा। इसका मतलब जी ऑफ एफ एक्स मतलब एफ एक्स क्या है आपके पास, एफ एक्स दिया है two x plus three, G x है आपके पास एक्स स्क्वायर प्लस फाइव। तो गॉफ मतलब जी ऑफ एफ एक्स, तो ये बेसिकली अगर मैं इसको जी वाई कहूं तो वाई क्या है एफ एक्स, तो जहां पर जी है जो फंक्शन है उसमें आपको जहां जहां वाई या जहां जहां एक्स मिले वहां एफ एक्स रख देना, मतलब ये पूरा फंक्शन एफ एक्स उठा के वहां रख देना, ठीक। तो जी एक्स क्या है आपका, ये एक्स स्क्वायर प्लस फाइव। अब इसमें एफ एक्स और एफ एक्स क्या है टू एक्स प्लस थ्री, तो इस एक्स की जगह पूरा का पूरा टू एक्स प्लस थ्री रख देना। कहने का मतलब टू एक्स प्लस थ्री यहां पर रखेंगे एक्स की जगह और उसका स्क्वायर करेंगे प्लस फाइव करेंगे। इसको ओपन करेंगे two x plus three whole square, a plus b whole square से ओपन करेंगे और रीअरेंज रीअरेंज करेंगे तो आपका four x square plus twelve x plus fourteen आ जाएगा। ये हो गया। ये तो आपका गॉफ कहिए या जी ऑफ एफ एक्स कहिए, मैं इसको जरा क्लियर कर देता हूं। अब मैं आपको बताने जा रहा हूं इसका रिवर्स, यानी कि एफ ओ जी फॉग निकालना है आपको। तो फॉग कैसे निकालेंगे, बिल्कुल ऐसे ही एफ ऑफ जी एक्स करना है आपको। तो पहले फंक्शन लिखिए एफ एक्स क्या है आपके पास टू एक्स प्लस थ्री, ये फंक्शन है। अब इस जगह पे आपको डालना क्या है जी एक्स, तो जी एक्स क्या है x square plus five, two x की जगह आप एक्स स्क्वायर प्लस फाइव डाल दीजिए, ये हो जाएगा। तो two x square plus five इसको रीअरेंज कर, रीअरेंज करेंगे, two x square plus ten हो गया, प्लस थ्री हो गया, तो ये हो गया two x square plus thirteen. इस तरीके से ये बाकी सारे हो जाएंगे।
नेक्स्ट वाला है सेकंड, इसमें कहा गया है एफ एक्स आपका two x plus x square है, जी एक्स एक्स, एक्स क्यूब है, तो गॉफ निकालना है तो जी ऑफ एफ एक्स निकालना है। तो जी एक्स क्या है आपका एक्स क्यूब, एफ एक्स डाल दीजिए इसके अंदर, two x plus x square को डाल दीजिए, तो वो two x plus x square इसका होल क्यूब, तो a cube plus b cube का, ए प्लस बी का होल क्यूब अगर आप जानते हैं तो उसको ओपन कर दीजिए, या आप ऐसे भी रख सकते हैं। एफ ऑफ जी एक्स निकालना है, फॉग निकालना है, यानी कि एफ ऑफ जी एक्स निकालना है। तो पहले एफ एक्स देखिए क्या है आपका, two x square plus x square, और जी एक्स डालना है, हर एक एक्स की जगह जी एक्स डालना, मतलब यहाँ और यहाँ एक्स की जगह आपको एक्स क्यूब डाल देना, तो टू एक्स की जगह एक्स क्यूब और यहाँ एक्स की जगह एक्स क्यूब जिसका होल स्क्वायर, तो आपका ये बन गया two x cube plus x cube का होल स्क्वायर यानी कि एक्स की पावर सिक्स। ये आपका फॉग एक्स या एफ ऑफ जी एक्स हो गया। नेक्स्ट वाला भी इसी तरीके से है, तो बाकी मैं आपको फटाफट यहीं बता देता हूँ। यहाँ एफ एक्स है, ये जी एक्स है, गॉफ निकालना है तो जी ऑफ एफ एक्स निकालना है। तो पहले आप जी एक्स देखिए ये है, इस एक्स की जगह एक्स स्क्वायर प्लस एट डाल दीजिए, तो एक्स स्क्वायर प्लस एट और साथ में ये क्योंकि ये क्यूब है, three into x square plus eight का whole cube plus one. Gof करना है आपको, फॉग करना है एफ ऑफ जी एक्स, तो जी एक्स लीजिए, जी एक्स क्या है आपका three x square plus one, इसको इस एक्स की जगह डाल दीजिए। तो यहाँ पर आप क्या करेंगे, इस एक्स की जगह three x cube plus one whole square plus eight, इसको a plus b whole square के फॉर्मूले से खोल दीजिए, रीअरेंज करिएगा तो नाइन एक्स की power six plus six x cube plus nine आ जाएगा। या एफ एक्स आपका एक्स है, जी एक्स आपका मॉड एक्स है, तो गॉफ कैसे होगा, जी ऑफ एफ एक्स, तो जी एक्स क्या है आपका मॉड एक्स, और उसकी जगह आपको क्या डालना है, एफ एक्स डालना है, तो मॉड ऑफ यहाँ भी एक्स ही है, ये एक्स ही है आपका, g of f x, f x आपका एक्स है, इस एक्स की जगह एक्स डालना है तो आपका मॉड एक्स ही आ जाएगा, यानी कि जी ऑफ एफ एक्स गॉफ आपका सीधा जी एक्स ही आ गया, ये जी एक्स के बराबर ही हो गया। क्यों? क्योंकि g of, g of f x, g x तो आपका यही है और इसकी जगह आपको एक्स डालना है तो वो तो वही रहा। अब फॉग पे आ जाइए, f of g x, f x क्या है आपका, ये एक्स है, और उसकी जगह आपको मॉड एक्स डालना है, तो ये आपका ये एक्स था, इसकी जगह आपको मॉड एक्स डालना है, इस एक्स की जगह मॉड एक्स डालना है, ये क्या बन गया, क्या मॉड एक्स, यानी कि ये भी जी एक्स बन गया। नेक्स्ट वाला है एफ एक्स और जी, जी एक्स, तो इसको भी यहीं बता देता हूँ मैं आपको फटाफट, लेकिन इसमें देखिए ये है आपका gof x, g of f x, g of f x, इसमें कुछ चीजें दी हुई, दी गई हैं शायद, ये आपका मैं बता रहा हूँ पांचवा, एफ एक्स और जी एक्स। तो इसमें क्या करेंगे, ये x square plus two x minus three ये आपका हो गया, और इसकी जगह इस यहाँ से बताता हूँ, आपका एफ एक्स हो गया x square plus two x minus three और जी एक्स आपका हो गया थ्री एक्स माइनस फोर। तो एफ ऑफ जी एक्स निकालना है, फॉग एक्स निकालना है, तो एफ एक्स लीजिए और इसकी जगह ये रख दीजिए, तो एक्स स्क्वायर यानी थ्री एक्स माइनस फोर का whole square plus two into three x minus four और ये माइनस थ्री, तो हो गया आपका एफ ऑफ जी एक्स। और जी ऑफ एफ एक्स में क्या होगा, यहाँ पर थ्री एक्स की जगह ये रख दीजिए, x square plus two x minus three और माइनस फोर। तो ये आप इसको रीअरेंज कर सकते हैं, ये तो ए माइनस बी का होल स्क्वायर हो गया और ये आपका सीधा मल्टीप्लाई करके, और यहाँ पर भी तो मैं इसको कर ही देता हूँ, ये आपका हो गया a minus b whole square, तो a square plus b square minus two a और बी प्लस ये हो गया सिक्स एक्स, ये हो गया माइनस एट माइनस थ्री, ये आपका हो गया, मैं जी ऑफ एफ एक्स साथ ही कर रहा हूँ, three x square plus six x minus nine minus four, तो आपका हो गया ये three nine x square plus sixteen minus four three से ट्वेल्व, ट्वेल्व टू से twenty four x plus six x minus eight minus three, minus eight minus three हो गया आपका माइनस ग्यारह, तो नाइन एक्स स्क्वायर ये छः माइनस चौबीस कितना हो गया, इसको साथ कर देते हैं, तो माइनस आपका हो गया ये अठारह एक्स और सोलह माइनस ग्यारह हो गया आपका पाँच, ये हो गया आपका, यहाँ पर ये नाइन एक्स की पावर स्क्वायर, ये हो गया आपका three x square plus six x और माइनस नाइन और माइनस फोर हो गया माइनस थर्टी, तो ये हो गया आपका। वी आई यानी कि हम सिक्स कर रहे हैं, इसमें क्या करना है आपका f x eight x cube है, जी एक्स एक्स की पावर वन बाई थ्री, तो पहले फॉग निकाल लेते हैं या गॉफ निकालने पहले गॉफ कर लेते हैं, ये हो जाएगा g of f x, g of f x का मतलब क्या है, जी एक्स लीजिए और इसके अंदर एफ एक्स डाल दीजिए, तो ये, ये तो है ही एक्स की पावर वन बाई थ्री, इसके एक्स की जगह आपको ये डाल देना बस, तो एट एक्स क्यूब और उसकी पावर वन बाई थ्री, एट को आप लिख सकते हैं टू क्यूब है ना, ये एक्स क्यूब है ही और वन बाई थ्री, तो ये थ्री से थ्री गया, ये थ्री से थ्री चला गया और ये थ्री से थ्री गया, क्योंकि ये बेसिकली इसको आप लिख सकते हैं cube root of two cube into x cube, इसको लिख सकते हैं cube root of two cube, cube root of x cube, यहाँ से टू बाहर आएगा, यहाँ से आपका एक्स बाहर आएगा, ये आपका टू एक्स बना, थ्री से थ्री भी गया, तो टू एक्स बन के आएगा इसका, ये हो गया।
नेक्स्ट आया आपका फॉग कर लेते हैं, फॉग एक्स। तो एफ ऑफ जी एक्स है basically, f of g x यानी कि पहले तो आप एफ एक्स ढूंढिए, ये एक्स एट एक्स क्यूब, और इस एक्स की जगह ये डाल दीजिए एट एक्स की जगह मैं ये डाल रहा हूँ एक्स की पावर वन बाय थ्री और इसका क्यूब। तो ये एक्स की पावर वन बाय थ्री और क्यूब है, बेसिकली एक्स की पावर वन बाय थ्री क्या है, क्यूब रूट ऑफ एक्स है, और इसका आप क्यूब कर रहे हैं। तो ये बेसिकली इसको मैं बताऊं तो एक्स की power one by three into three है, थ्री थ्री कैंसिल, तो एक्स की पावर वन और ये आपका एट, तो आपका यहाँ से भी एक्स आ रहा है, ये तो एट था ही, तो एट इंटू यहाँ से भी एक्स आ रहा है, तो एट इंटू एक्स ये आ गया। ये फाइनल आंसर है इसके। क्वेश्चन नंबर टू में आपको एफ दिया हुआ है एक फंक्शन और जी दिया हुआ है, और फिर आपको गॉफ और फॉग पहले बताना है कि क्या ये डिफाइंड है कि नहीं। तो पहले तो हम ये सीखेंगे कि भाई डिफाइंड कैसे होता है, और उसके बाद हम जानने की कोशिश करेंगे फॉग और गॉफ कैसे निकालेंगे। तो इसको मैं आपको इस तरीके से बताता हूं। देखिए मैं पहले एफ फंक्शन लिख रहा हूं, कैसे, ये एफ हो गया, ध्यान रहे कि एफ में आपका आ गया थ्री, ये नाइन और ये ट्वेल्व, किसके साथ लिंक्ड है, वन थ्री फोर के साथ, वन थ्री फोर, तो थ्री वन के साथ, नाइन थ्री के साथ और ट्वेल्व फोर के साथ। और जी फंक्शन क्या कह रहा है, जी है one three four nine, one three four five, one three four five, और क्या क्या है इसमें, थ्री और नाइन, तो थ्री और नाइन, तो वन थ्री के साथ, थ्री थ्री के साथ, फोर नाइन के साथ और फाइव नाइन के साथ। ओके, अब ध्यान दीजिए कि ये एफ का डोमेन ये है और को डोमेन ये है, जी का डोमेन ये है और को डोमेन ये है। तो अगर पहली चीज, अगर गॉफ को डिफाइन होना है, अगर गॉफ है तो क्या होना चाहिए, जो क्योंकि यहां पर एफ बाद में आ रहा है और जी पहले आ रहा है, तो जी का हम देखते हैं डोमेन और एफ का देखते हैं कोडोमेन। तो क्या इसका एफ का कोडोमेन जी के डोमेन का सबसेट है कि नहीं, देख लेते हैं। मैंने क्या बताया आपको, जो एफ का कोडोमेन है, तो एफ का कोडोमेन क्या हो गया, ये हो गया। क्या ये जी के डोमेन का सबसेट है, वन थ्री फोर क्या इसमें आता है, बिल्कुल आता है, वन थ्री फोर, देखिए ये इसका सबसेट है। तो इसका मतलब गॉफ डिफाइंड है। तो पहले मैं आपको गॉफ निकाल के दिखाता हूं। तो गॉफ कैसे करेंगे, जी ऑफ एफ यानी जी ऑफ एफ एक्स, तो आपको वैल्यू कौन कौन सी डालनी है, एफ के फंक्शन में क्या है, डोमेन क्या है इसका, थ्री नाइन ट्वेल्व, यही डालेंगे हम। तो जी ऑफ हम डालेंगे एफ और यहां पर पहले डालेंगे आपका थ्री, तो जी यहाँ पर डालेंगे एफ ऑफ थ्री क्या है, ये नाइन, डोमेन ही तो डालेंगे इसमें, जी ऑफ एफ ऑफ 12। तो अब देखिएगा एफ थ्री क्या है, हमको यहां से पता है एफ थ्री वन है, यहां से अगर एफ थ्री निकालें तो वन आता है, यहां से देखिए एफ थ्री वन है, तो ये इसकी जगह आप लिखेंगे जी ऑफ वन। एफ नाइन क्या है, नाइन से थ्री आता है, तो जी ऑफ ये नाइन हो गया आपका वन, जी नाइन का थ्री हो गया। और यहां पर आ गया एफ ट्वेल्व, तो एफ ट्वेल्व में फोर आएगा, एफ फोर, ठीक। अब जी वन देख लीजिए, अब अब हम जी पे आ जाएंगे, जी वन, वन पे थ्री आता है, ये आपका थ्री हो गया। जी थ्री, थ्री पे क्या आता है, ये भी थ्री आ रहा है। एफ फोर, फोर पे क्या आ रहा है, नाइन आ रहा है। तो क्या बना आपका फाइनली, क्या बना, ये बना आपका थ्री थ्री नाइन थ्री और ट्वेल्व नाइन। यानी कि अगर मैं आपको कहूं कि जी ऑफ एफ एक्स को लिखना है इसी फॉर्म में जैसे दिया गया है, तो आप लिखेंगे थ्री थ्री, फिर नाइन थ्री और ट्वेल्व नाइन। ठीक है जी, ये हो गया। अब आप आइए फॉग पे। फॉग पे भी बिल्कुल सेम काम करना है। पहले मैं यहां बता देता हूं, फिर फॉग अलग से निकालूंगा। फॉग मतलब हो गया एफ ओ जी, तो इसका क्या देखते हैं डोमेन, इसका क्या देखते हैं कोडोमेन। तो क्या कोडोमेन जी का सबसेट है एफ के डोमेन का? क्या डोमेन कोडोमेन इसका इसका सबसेट है? थ्री और नाइन क्या इसमें आते हैं? थ्री नाइन ट्वेल्व में तो बिल्कुल थ्री नाइन आ रहे हैं, तो बिल्कुल ये बनता है। इसका मतलब फॉग भी पॉसिबल है। और फॉग निकालेंगे कैसे, अब मैं आपको क्लियर कर रहा हूं, ठीक। अब ये सारी सारी वैल्यू लेंगे, इसको मैं सबको क्लियर कर रहा हूं। अब हमको फॉग निकालना है, तो एफ ओ जी यानी एफ ऑफ जी एक्स। अब जी एक्स में क्या क्या वैल्यू लेंगे, आप जी पे आ जाइए, वन थ्री फोर और फाइव, वन थ्री फोर फाइव लेंगे, तो एफ एक्स में क्या क्या आएगा, वन, फिर एफ में आएगा जी आपका थ्री, ये वन हो गया, ये थ्री हो गया, अब फोर लेंगे और जी और यहाँ पर फाइव लेंगे। लेकिन देखिए जी वन क्या है, जी वन है आपका, ये तीन है, जी वन आपका तीन है, मैंने उसको आपको उसमें भी दिखाया था। तो एफ तीन निकालना है आपको। जी थ्री क्या है, थ्री, ये निकालना है। जी फोर क्या है आपका, जी फोर नाइन है, और यहां पर क्या है आपका जी फाइव, जी फाइव देखिए क्या है, जी फाइव हो गया आपका नाइन, तो एफ थ्री क्या है आपका, यहाँ से देख लीजिए आप, यहाँ से देख चुके हैं, एफ थ्री आपका वन है, ये वन हो गया। एफ थ्री अगेन फिर वन है, एफ नाइन आपका थ्री है और एफ नाइन थ्री हो गया। अब एफ फाइव देख लीजिए, एफ फाइव, अब F F nine sorry F nine, F nine में क्या है आपका, फिर से थ्री आ गया। तो क्या बना, अगर इसको मैं बोल बोलूँ आपको लिखें इसी तरीके से तो आपका बनेगा वन वन, ये फिर थ्री वन, फिर फोर थ्री, फिर फाइव थ्री। ठीक है साहब, ये आपका आ गया, ये आपका फॉग हो गया, गॉफ।
क्वेश्चन नंबर थ्री है ये, और इसमें कहा गया है लेट एफ इक्वल्स, जो फंक्शन एफ दिया हुआ है वो ये है। अभी अभी हमने ऐसा एक सवाल किया और जी फंक्शन ये दिया हुआ है, तो एफ का आपको डोमेन कोडोमेन दोनों दिख रहा है, जी का कोडोमेन डोमेन दिख रहा है। मैं बना देता हूँ इसको, ये कुछ इस तरीके से है, ये एफ फंक्शन है। यहाँ पर आपका ये जो पहले नंबर्स हैं इस ऑर्डर्ड पेयर में, उन्हें हम डोमेन में लाते हैं। डोमेन है वन फोर नाइन और सिक्सटीन, यहाँ पर भी लिखा है, तो वन फोर नाइन और सिक्सटीन। और को डोमेन में क्या क्या आ गया इसमें, minus one minus two minus three four, तो negative one negative two negative three और फोर, और बाकी मैपिंग तो है यहाँ पर इनकी। तो ये डो डोमेन हो गया इसका, ये आपका को डोमेन हो गया। इसी तरीके से आपका एक और फंक्शन है जी, इसको भी बना लिया जाए तो इसमें negative one negative two negative three four, negative one negative two negative three और फोर, और ये इसका डोमेन हो गया। और कोडोमेन में क्या आएगा, negative two negative four negative six और एट। ये आप समझ गए तो बाकी यार निकालना बड़ा आसान है। तो सबसे पहले देखेंगे कि गॉफ और फॉग में क्या पॉसिबल है। गॉफ देखते हैं, तो गॉफ क्या होता है आपका, ये होगा आपका जी ऑफ एफ एक्स, ये होता है ना। अब इसमें क्या होता है, पहले ये आता है तो इसका डोमेन देखेंगे और ये एफ बाद में आता है तो इसका कोडोमेन देखेंगे। तो क्या कोडोमेन मतलब जो एफ है वो इसका सबसेट है कि नहीं, राइट। तो हम कोडोमेन पे जाते हैं किसके, एफ के। एफ का कोडोमेन है minus one minus two minus three minus four, और जी का डोमेन क्या है, minus one minus two minus three four. तो ये इसका सबसेट है क्योंकि सारे एलिमेंट दिख रहे हैं यहाँ पे। इसका मतलब ये है कि आपका गॉफ तो एग्जिस्ट करता है, गॉफ निकाल लेते हैं। तो गॉफ के लिए क्या कहेंगे, जी ऑफ एफ एक्स।
एफ एक्स मतलब कौन कौन सी वैल्यू डाल सकते हैं एफ में जो उसके डोमेन में होगी, वन फोर नाइन सिक्सटीन, तो जी एफ वन, इस तरीके से जी एफ फोर, ऐसे जी एफ नाइन, ऐसे जी एफ और सिक्सटीन, वो सारी वैल्यू जो एफ की डोमेन है वो हम डाल रहे हैं। अब इसको देखिए यहाँ पर एफ वन में क्या आएगा, एफ वन क्या है, डायरेक्ट लिख देंगे एफ वन, अगर एफ वन है तो नेगेटिव वन आएगा, मतलब एफ वन है तो वाई क्या होगा, नेगेटिव वन, वन किससे मैच्ड है, नेगेटिव वन से, तो ये आपका नेगेटिव वन हो गया, एफ वन नेगेटिव वन, तो जी ऑफ नेगेटिव वन निकालना है आपको। यहाँ पर क्या आएगा, जी ऑफ एफ फोर क्या है, एफ फोर में आएगा नेगेटिव टू, तो यहाँ पर नेगेटिव टू लिखेंगे। ऐसे ही एफ नाइन में क्या है, नाइन किससे मैच्ड है यहाँ पर, नेगेटिव थ्री से, तो यहाँ जाएगा जी और नेगेटिव थ्री। ऐसे ही यहाँ पर एफ सिक्सटीन, तो सिक्सटीन फोर से मैच्ड है, तो यहाँ लिखेंगे जी आपका फोर। अब, अब जी पे आ जाइए, अब जी पे देखिए, जी का नेगेटिव वन क्या है, जी का नेगेटिव वन नेगेटिव टू, तो ये आपका नेगेटिव टू आ गया। जी नेगेटिव टू क्या है, नेगेटिव फोर, तो ये आपका नेगेटिव फोर आ गया। अब जी नेगेटिव थ्री क्या आ रहा है, नेगेटिव सिक्स, और जी फोर पे एट। तो अब पेयरिंग कैसे बनेगी, पेयरिंग कैसे बनेगी, वन का आया नेगेटिव टू, फोर का आया नेगेटिव फोर, नाइन का आया नेगेटिव सिक्स और सिक्सटीन का आया एट। ये सारे आ गया। लिखेंगे कैसे, ऐसे, ये ऐसे लिखना है आपको, ठीक है जी, ये है फाइनल। अब आते हैं अपने फॉग पे। तो फॉग में क्या है, एफ पहले है तो इसका डोमेन देखेंगे, जी बाद में आता है तो इसका कोडोमेन देखेंगे, और ये देखेंगे कि ये इसका सबसेट है कि नहीं। तो जी एफ का सबसेट है कि नहीं, जी आई ए, जी का कोडोमेन, जी का कोडोमेन हो गया ये, ये एफ का सबसेट है कि नहीं, negative two, negative four, negative six, eight, one four nine sixteen का कहाँ सबसेट है, ये इस, ये इसका सबसेट नहीं है, इसलिए फॉग डिफाइंड नहीं है, ठीक है, ओके। सवाल संख्या चार में है, लेट ए, ए दिया हुआ है आपको ए बी सी, मैं ऐसे बता देता हूं, ए बराबर ए बी सी, ये हो गया आपका, और बी दिया हुआ है U V W, U V और W, and f and g be two functions from A to B and from B to A respectively, defined as, अच्छा फंक्शन इसमें दिए हुए हैं, एफ आपको दिया हुआ है, एक फंक्शन आपको दिया है एफ ए वी, मतलब ये ए वी से कनेक्टेड है, ऐसे बना देते हैं इसको।
ए बी सी और ये है आपका यू वी डब्ल्यू. तो ए यू बी वी और सी डब्ल्यू ये आपको दिया हुआ है, यहाँ पर जो दिया है, ठीक है। और फंक्शन है फ्रॉम ए टू बी, पहला हम ए टू बी वाला देखेंगे। एफ फंक्शन जो है वो है आपका ए टू बी। इस तरीके से और है, बाद में लेते हैं। जी फंक्शन आपको दिया है बी टू ए, ये दिया हुआ है। चलिए साहब, अब हमको क्या करना है, यहां तक हो गया। Show that, show that F and G are both are bijections and find fog and gof. दोनों को बाइजेक्शन दिखाना है, पहली चीज तो ये है। और बाइजेक्शन के लिए पहले क्या होगा, पहले जो कंडीशंस हमने पहले वाली एक्सरसाइज में ली है 2.1 में, वो हम लेते हैं। बाइजेक्शन के लिए सबसे पहले आपको इंजेक्टिविटी चाहिए। इंजेक्टिविटी क्या होता है? इंजेक्टिविटी में आप देखिए कि no two elements of A have the same image in B. कैसे पता चल रहा है? क्लियर दिया हुआ है आपको, ये ऑलरेडी दिया हुआ है, यहीं से पता चल जाएगा। देखिए ए वी, ए का वी है, बी का यू है, सी का डब्ल्यू है, तो ये वन टू वन तो क्लियर दिख रहा है क्योंकि ए का यू है, बी का वी है, सी का डब्ल्यू, ये ऑलरेडी दिया हुआ है, तो वन टू वन है ये। ये आपका वन टू वन प्रूव हो गया। तो पहले हमने का, क्या, क्या किया, पहला वाला वन टू वन चेक कर लिया, क्योंकि यहाँ पर ए यू इन्होंने डायरेक्ट हमें पेयर दिए हुए हैं, जब पेयर दिए तो कोई दिक्कत ही नहीं है। अब हम आते हैं सर्जेक्टिविटी पे। सर्जेक्टिविटी पे क्या है, अब यहाँ पर आ जाइए, यहाँ पे ये वाला जो है इसका डोम कोडोमेन और रेंज दोनों सेम होना चाहिए। कोडोमेन क्या है, यू वी डब्ल्यू, और रेंज क्या है, अगर यहां से रेंज देखें आप, इस यहां से देखें तो वी यू डब्ल्यू, तो रेंज में क्या आ गया, वी यू और डब्ल्यू, ये दोनों सेम है। कोडोमेन और रेंज सेम है, इसका मतलब ये आपका, पहले तो हमने इंजेक्टिविटी चेक कर ली, अब सर्जेक्टिविटी भी चेक कर ली, यानी कि दोनों चीज हो गई, ठीक है। आपने कहा कि ये इंजेक्टिव भी है और ये सर्जेक्टिव भी है, तो दोनों हो गए, तो क्या हो गया, ये बाइजेक्टिव हो गया। ये क्लियर हो गया। अब बाइजेक्शन हम करेंगे, अब हम करेंगे बी टू ए का। बी टू ए में भी बिल्कुल सेम है। अब यहाँ पर, यहाँ पर बी टू ए में क्या करेंगे, function from B to A, ये कौन सा फंक्शन है, जी फंक्शन है, तो इसमें भी यही करेंगे। ये आपका यू वी डब्ल्यू है, यहाँ पर ए बी सी है, तो आप देखिए यू ए वी बी और डब्ल्यू सी ये आपको क्वेश्चन में दिया हुआ है, ये तीनों क्वेश्चन में दिया हुआ है ना, तो वन टू वन है, तो पहला वन टू वन तो क्लियर, क्लियर हो गया आपका वन टू वन। दूसरा क्या है आपका, अब हम इसमें चेक करेंगे सर्जेक्टिविटी। सर्जेक्टिविटी का मतलब क्या है कि ए बी सी इसका कोडोमेन है और रेंज में क्या क्या आ रहा है, बी ए सी और बी ए सी, बी ए और सी, मतलब रेंज और कोडोमेन दोनों मैच करते हैं, इसका मतलब ये सर्जेक्टिव भी है, इसका मतलब दोनों मिला के ये बाइजेक्टिव हो गया।
ठीक है, अब यहाँ तक तो ठीक है, ये आपका बजेक्टिव प्रूव करना था, एफ एन जी बोथ कर दिया। आप फॉग और गॉफ निकालेंगे, फॉग और गॉफ निकालेंगे कैसे आप, ये आप कर लेंगे, मैं इसको थोड़ा सा क्लियर कर दूं, ये तो हो गया ना। फॉग और गॉफ निकालेंगे, ओके, तो मैं इसका एक निकालता हूं, दूसरा आप इसको निकाल लेंगे। तो एफ ओ जी निकालना है हमको, मतलब एफ ऑफ जी एक्स, ठीक। अब एफ ऑफ जी एक्स, अब जी में जी पे, जैसे जी पे है तो जी पे आइए आप सीधा, जी में का डोमेन क्या है, यू वी डब्ल्यू, तो आप यहाँ डालेंगे एफ जी, या पहला डालेंगे यू, फिर डालेंगे जी में, केवल जी का आपका डोमेन वैल्यू डालना है, फिर आप डालेंगे वी, फिर डालेंगे डब्ल्यू, ये हो गया। अब आप देखिए जी पहला वाला जी यू, जी यू क्या है, जी यू, अगर जी यू देखें तो बी आएगा, यहां पर आएगा एफ बी, यहां पर आएगा, अगर वी डालेंगे तो ए आएगा, एफ ए हो गया ए, और डब्ल्यू डालेंगे तो सी आएगा, तो यहां पर एफ सी हो गया, ये हो गया। अब आइए आप इस वाले पे, एफ फंक्शन पे, एफ बी क्या है, एफ बी पे यू आता है तो यू आ गया, एफ ए पे क्या आता है, वी आता है तो वी आ गया, और एफ सी पे क्या आता है, डब्ल्यू आ गया, ठीक है जी। लेकिन लिखेंगे कैसे इसको, इसको लिखेंगे ये यू यू वी वी और डब्ल्यू डब्ल्यू, ठीक है। ये फॉग हो गया। गॉफ कर लेंगे ना आप, गॉफ मैं आपके लिए छोड़ रहा हूँ, बिल्कुल सेम ऐसे ही जैसे हमने पहले डिस्कशन किया है। अब सवाल संख्या है आपकी क्वेश्चन नंबर फाइव, तो इसको देखते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव कैसे होगा। Find fog two and gof one when f R to R, F x दिया है और जी दिया है और जी एक्स दिया हुआ है। तो मैं पहले इसको लिख दूं फिर आपको बताऊंगा ये कैसे हो रहा है, पहले फंक्शन समझ जाइए। आपको फॉग टू निकालना है, ये तो खैर निकालेंगे ही अभी, और गॉफ वन निकालना है, ये निकालेंगे। लेकिन दिया क्या रहा है, फंक्शन एफ दिया हुआ है R to R, real number to real number, और एफ एक्स दिया है इसमें एक्स स्क्वायर प्लस एट, और जी एक्स दिया है आपको, जी बी, जी बी यही है are to are, और जी एक्स दिया है आपको three x cube plus one. अगर आपको याद हो क्वेश्चन वन जो किया था उसमें एक ऐसा ही था। तो फॉग टू निकालना है, तो फॉग टू कैसे निकालेंगे, एफ ऑफ जी टू करना है आपको, तो पहले जी एक्स उठाइए, इसमें टू डालिए, तो यानी कि आपको पहले जी टू निकाल रहा हूँ मैं, ये जी टू कर रहा हूँ, जी टू का मतलब three into two cube plus one, ये कितना हो गया आपका, टू क्यूब होता है एट, एट थ्री से twenty four, twenty four plus one हो गया ट्वेंटी फाइव, तो जी टू आपको ट्वेंटी फाइव आ गया। तो ये आपको क्या निकालना है, एफ ट्वेंटी फाइव। अब आइए एफ एक्स फंक्शन में, यहाँ पर क्या रखेंगे, एक्स स्क्वायर प्लस एट है, यानी twenty five whole square, x की जगह आप ट्वेंटी फाइव रखेंगे, ये वाला रखेंगे, प्लस एट, ठीक है, twenty five into twenty five into twenty five होता है सिक्स ट्वेंटी फाइव, और उसमें से आठ जोड़ दीजिए तो आपका हो जाएगा सिक्स थर्टी थ्री, ये हो गया। अब हम निकालने जा रहे हैं गॉफ वन, वन है, क्या निकलेगा, यानी जी ऑफ एफ और वन, फंक्शन वन, वन पे, मतलब यहाँ पर, यहाँ पर वन रख दीजिए, पहले एफ वन निकाल रहा हूँ, एफ वन तो जगह वन स्क्वायर प्लस एट, यानी कि हो गया एट प्लस वन नाइन, तो यहाँ पर आपका नाइन आएगा, तो जी ऑफ नाइन निकालना है आपको। तो जी ऑफ नाइन कैसे निकालेंगे, आप जी में रख दीजिए three into nine cube plus one, तो ये हो गया आपका नाइन नाइन ज़ा एट्टी वन, एट्टी वन ये three forty three, three nine eighty one two nine seven twenty nine, और इसको तीन से मल्टीप्लाई कर दीजिए और एक जोड़ दीजिए, तो आपका ये टू वन एट एट आएगा। नेक्स्ट वाला है आपका क्वेश्चन नंबर सिक्स, इसमें कहा गया, क्या कहा गया है क्वेश्चन नंबर सिक्स में, let R plus be the set of all non negative real numbers. तो ध्यान रखिए, इससे एक अच्छी चीज़ आपको पता चल गई कि आर प्लस का मतलब ये होता है कि वो सारे रियल नंबर जो नेगेटिव नहीं होंगे, सारे positive. If R plus F, F दिया हुआ है, अगर एफ है, नहीं बता देता हूँ, हैंडराइटिंग मेरी ज़्यादा अच्छी नहीं है, तो एफ यहाँ से है R plus to R plus, function है positive real number to positive real number, और जी भी ऐसे ही है। Okay, we defined f x and g x as this this, F x और जी एक्स मैं भी लिखता हूँ, दोनों बताता हूँ आपको। Find the fog and gof, are they equal functions. कैसे करेंगे इसको, पहले तो आप समझ लीजिए ये रियल नंबर आएंगे और पॉजिटिव आएंगे, ये इंपॉर्टेंट बात है क्योंकि रूट आ रहा है, ये केवल, ये केवल देने के लिए नहीं दिया जाता है, इसमें बहुत बड़ा गूढ़ रहस्य होता है क्योंकि ये क्वेश्चन को बना सकता है और क्वेश्चन को बिगाड़ सकता है, तो ध्यान देना है आपको। अगला हम एफ एक्स देखते हैं। एफ एक्स।
ये हो गया एक्स स्क्वायर, और जी एक्स आपको दिया है, ये है रूट एक्स। ओके, अब हम पहले फॉग एक्स करेंगे, एफ ओ जी एक्स, तो ये हो गया f of g x, f g x क्या है आपका रूट एक्स है ना, जी एक्स है रूट एक्स। अब एफ एक्स निकालना है, मतलब इस एक्स की जगह आपको रूट एक्स रख देना है, तो इस रूट एक्स को रख दीजिए, रूट एक्स, एक्स की जगह रूट एक्स रख रहा हूँ यहाँ पर, ये कितना आ गया एक्स। चलिए फॉग एक्स आपका एक्स हो गया। और अब हम गॉफ निकाल रहे हैं, तो g of f x, f x क्या है सर, एक्स स्क्वायर। अब इस, इस एक्स स्क्वायर को हम इसके अंदर रखेंगे, मतलब जी ऑफ एफ एक्स है आपका एक्स स्क्वायर, तो इस, इसके अंदर आप एक्स स्क्वायर रखेंगे, ये हो गया आपका अंडर रूट एक्स स्क्वायर, ये भी एक्स आ गया। तो आप देख रहे हैं फॉग एक्स और गॉफ एक्स दोनों एक हो गए, है ना, फॉग और गॉफ दोनों एक है, ये आपको बनाना है। सवाल संख्या सात है इसमें, इसमें भी ऐसे दिया है, यहीं पे बता देता हूँ आपको। पहले फंक्शन है आर टू आर, मतलब सारे रियल नंबर, जी भी है आर टू आर। अब सवाल बनता है कि ओके एफ एक्स दिया हुआ है, जी एक्स दिया है, show that fog is not equal to gof. तो एफ एक्स आपको दिया है, ये दिया है एफ एक्स एक्स स्क्वायर, और जी एक्स दिया हुआ है आपको एक्स प्लस वन। चलिए फॉग निकाला जाए, एफ ऑफ जी एक्स, सीधा लिख रहा हूं मैं, फॉग कर रहे हैं एफ ऑफ जी एक्स, यानी जी एक्स की जगह तो पहले आप एक्स प्लस वन रख दीजिए, f of x plus one, इसको यहाँ डाल दीजिए, तो ये हो जाएगा एक्स प्लस वन का होल स्क्वायर, तो ये हो जाएगा, ऐसे रख दीजिए अभी इसको, या फिर ऐसे खोल के रख सकते हैं, x square plus one plus two x. अब आ जाइए आप जी एक्स पे, मतलब ये फॉग का गॉफ करते हैं आप, गॉफ यानी कि g of f x, f x क्या एक्स स्क्वायर है, तो जी ऑफ एक्स स्क्वायर कर दीजिए, मतलब जी के अंदर आप यहाँ पर आप एक्स स्क्वायर डाल दीजिए, तो ये एक्स स्क्वायर प्लस वन है, तो एक्स स्क्वायर वन, ये तो एक्स स्क्वायर प्लस वन है, और ये क्या है, ये है x square plus one plus two x, ये दोनों तो एक जैसे नहीं है, दोनों बराबर नहीं है, तो फॉग और गॉफ बराबर नहीं है, ये आपको लिख देना है, ऐसे ऐसे ही लिखना है, सब तरीका ऐसा है लिखने का। This is question number eight.
So we have function f and g. So they are defined by fx and gx, and we have to show that fog and gof are identity function. So the f function and g function both are from R to R, that is real number to real number. So fog and gof we have to compute, and then we have to prove that it is I, R is sub, subscript IR. This is identity, means whatever you put, the same thing should come out. So let me tell you about the functions which are given. It's fx equals x plus 1 and gx equals x minus 1. Fx is x plus 1 and gx is x minus 1. Okay. Fog. Let us find out the fog first. F of gx. F of gx. So gx is x minus 1. Put here f x minus 1. Now put x minus 1 in x plus 1 in place of x. So you have x minus 1 plus 1 x you get. So x is identity. That is, you placed x, fog of x, you got x. How about gof? G of fx. The g of fx is g of x plus 1, fx is x plus 1. So put it here, the x plus 1 in place of x, x, x minus 1. You get x already. So when you put x, you get x. So in both the cases, you are getting identity. And since they are identity, which is what needs to be proven. Question number 9. Verify associativity for the following three mappings. So there are three functions here. So the three functions are there and there are a proper domain and codomain also given. F is n to z0, n is natural number, z0 is set of non-zero integers, all the all the integers but non-zero integers are not there. Set of non-zero integers. A set of, then q is rational number. So let me tell you again, 7z0 is the set of non-zero integers. Non-zero integers are there, only 0 is not there, except 0, you can you understand like this. So we have to verify the associativity. Associativity is what? A plus B plus C, first A plus B bracket plus C and A plus B bracket C, B plus C bracket, that is B plus C is inside the bracket. So that is associativity. You'll see here, here also. Let me write the functions first, fx and gx and then hx.
So you have fx is 2x, gx 1 by x and hx is e to the power x. What is associativity? Associativity. So fog, gof, when we took two functions. When we have the third function, that will be h operation of f operation of g. That is H O G O F. So as I said, a plus b plus c is first we add a plus b, or first we add b plus c. Similarly here, first we'll do operation of g and f, and then we'll, this is the first thing, then we'll do the operation of h and g. So hog off both the time, but first time H O gof and second time hog of uh, O of F. Okay. Now coming to, first of all, the domains have to be same. This is very important. So gof, essentially gof you will find and HOG will find. What is gof? G of fx. What is fx? Fx is 2x, put it here, g of 2x. Now g of 2x, so you put 2x in gx, so 1 by 2x. This is gof. This is your gof, okay. Now gof is found out. Now uh, we'll, we'll use it for h, but first let us find out HOG. H of gx. So gx is 1 by x. Now put 1 by x in place of x in hx. So e to the power, in place of x you are writing 1 by x. Okay. H of G, hog gof, gof we have already found out. So H operation GOF. So H operation 1 by 1 by 2x. H of 1 by 2x you have to find out actually. GOF was 1 by 2x. Finally, GOF was 1 by 2x. So H of 1 by 2x, basically H bracket 1 by 2x. Just, just put 1 by 2x in place of function h. So h is, uh, hx is e to the power x. In place of x, we'll replace it by 1 by 2x. This is h operation GOF, and GOF was done earlier. Now we are taking HOG operation of. Now here we are doing H operation G first and then operation of F. So HOG. What is HOG? We already found out HOG. This is HOG of F. What is F here? F is 2x. So HOG was what? HOG was e to the power 1 by x. So you have to put 2x in place of x in e to the power 1 by x.
So e to the power 1 by, in place of x we are going to replace 2x. So e to the power 1 by 2x. So here you see H O G O F associativity we have shown. First we did G O F, then we did H O G first. Both are same. So associativity property has been verified. Uh, 10th question here. So consider F, G and H. Defined by, we have Fx, Gy and Hx. So show that again associativity, associativity here we have to prove. So this is exactly similar to the previous question we have done, but this is an this is a NCERT question. So Fx, Gy and Hz. Don't worry about this X, Y, Z because it's all same. You can write it at, as Gx also and Hx also, does, doesn't matter. So H O G O F, G O F will do first, then we'll do H O G first and then operate it with F, right? So basically what we have to do, H O G O F, G O F first. So we have to show it equal to H O G, verify we have to G H O G of F. So first we'll find out GOF, then we'll find out H O G. So G of F, so G of Fx, Fx is 2x, so G of 2x. So in place of Y you have to put 2x. As I said, Y doesn't matter, Z doesn't matter, it, it's just variables. So put 2x in place of Y here. 3 into 2, 2x plus 4, you get 6x plus 4. This is your GOF. Now H of GOF, that is H, what is uh, GOF coming? 6x plus 4. So in H you put, means, means in place of Z you have to put 6x plus 4. So sine 6x plus 4. This, this is H operation GOF, sine 6x plus 4. Now coming to the second part, as earlier we, we have already done, that is HOG first and then operation with F. So H of GX, hog I am finding out, H of GX, GX is uh, G Y GX, it, it's the same thing, 3x plus 4, don't worry about y, it is same as x, 3x plus 4. Now go to H and put this 3x plus 4 here. So hog we have found out, 3 assign 3x plus 4. HOG we have found out. Now we have to do H of G of F.
H, HOG we have found out. Now HOG of f. So f will be what? Sine 3x plus 4 operation of 2x. So in place of x you have to put 2x. Fx you have to put here. So sine 3 into 2x, that is 6x plus 4, right? So both are same, and this, this we have verified. This ninth and 10th question are exactly same. You have the operation should be same. Question number 11 now. So this is also a NCERT question. So give examples of two functions. F should be n to n, natural number to natural number, and G should be from natural number to natural number, such that GOF is onto but F is not onto. G of fx is onto, but the function f itself should not be onto. So this is what uh, we have to do here. It cannot be done, uh, it, it, it is just uh, you know learned by practice. So fx, I'm writing x plus 1. Why it is not onto? Why it is not onto? Onto means surjective. First is range and codomain should be equal in on, onto. But if you see here, if I, because these are natural numbers, so n, n arrow n. But when we put 1, you get 1 plus 1, 2. When you put 2, you get 2 plus 1, 3. So you are getting, you are leaving this one. 1 will never, never come. So all the value of codomain is not equal to range. Is it is remaining. So it is not onto. Now gx is quite, quite special. Why we, as I said, it will only come into your mind by uh, experience, not just like that. So it is x minus 1 if x is greater than 1, and it is 1 when it is x equals 1. Please remember, x less than 1 or x less than 0 will won't come because this is a natural number. Negative value won't come. Either it will be 1 or greater than 1. So at 1 we are saying it will be 1. At greater than 1 we are saying it is x minus 1. Right? So on 2, it is not, fx is not on 2. Gx, it is just saying that f is not onto, but we have to take f such that gof is onto. Now if you remember identity function, identity function is all, all always onto, because if I write 1 2 3 1 2 3, 1 is mapped to 1, 2 is with 2, 3 is 3, they are all mapped, they are identity functions.
So you will get y, and for every y there will be an image fx in the first set. So here we are going, going to take two case. Case number one, x is greater than 1. First case we are taking. X is greater than 1 means, please remember we are putting x. We are putting x. So the gof is g of fx. G of fx. Fx is what? As I said, x is greater than 1, so you have to put x minus 1 here, g of x, x minus 1 here. Now, when we put, uh, because fx is x plus 1, fx is x plus 1, but when we put g of x plus 1, we have to put x plus 1 in place of x minus 1. In x minus 1, in place of x, you just put x plus 1. So 1 1 gets cancelled, you get x. So when we put x, you got x. We put actually we that gx is actually x, for x we have uh, made this. Now we'll take the case of x equals 1. When, uh, when we put x, it was x. When we put x as 1, whatever you put inside g, it doesn't matter because x is equal to 1. It will, it will, it will always come as 1. It is a constant function. So you put x, you get x, you get you put 1, you get 1. I hope you got the idea. For x, x is for x, x will come, for 1, 1 is come. So basically it's an identity function. X will give you x, 1 will give you 1. So what is what are you giving is coming outside. So identity function. And I just told you identity functions are onto functions. So we proved it. So this fx was not onto and we proved gof is onto, because gx is the basic thing. I don't remember, you know, you just have to remember it. It's not possible that in the exam we, we come up with this kind of solution. Question number 12 we are taking. This is NCERT question. Okay. Give examples of two function f uh, from z n to z and g is from z to z such that gof is injective but g is not injective, right? So f n to z, g z to z, gof is injective but g is not injective. So injective means what? 1 to 1. We will take a function g which will not be injective, which will not be 1 to 1, but gof should be injective. It should be 1 to 1. So f function, what we are taking here is, we are taking identity function, which is x. But we know identity function, we have just seen that it, it is 1 to 1, so it is injective.
Fx equals x, I'll just prove it. F, if fx equals fy, x should be equal to y. So fx will be what? X. Fy will be what? Y. So x is equal to y. That means it is injective. Now we are coming to gx, and gx is equal to mod x. So gx is mod x we are taking. We are taking another function gx which is mod x. So gx and gy, let us see whether it is not in, uh, it is injective or not. So mod x equals mod y. So x equals plus minus y, because mod x equals mod y means x is equal to plus minus y. So we have already seen in the previous exercises question that it is mod x is not injective. So it is not one to one. Now let us see whether gof x is what? It is injective or not. But remember, we are dealing with natural number. We are dealing with natural number here. Okay. So gof x, g of fx, fx is x. So put in place of fx, put x. So gx is mod x. Now in place of x, put mod x. So you get mod x. Let us check gx, which is equal to mod x for its one to one. So mod x equals mod y. Gof x is simply some function like fx or fy. So gof x equals gof y you have to prove. And gof x equals gof y, if x equals y comes, then you are done. So gof x is, g of fx is mod x, g of fy is mod y. But x is equal to plus minus y. But the thing is, it is plus minus y, but we are talking about the gof. Gof is z to z. Gof is only natural number to natural number. It will not be z. If you see gof, all the, the both the domain you, you see, it will only, only be natural number. So negative won't come. So it will be x equals y, it is injective. So gof x, gof y. We started with this and we proved x equals y. So this is, we are talking about natural number x equal to y, so gof is injective. So the domain does matter. It is injective. Question number 13 here. If f is A to B and G is B to C are one-to-one function, show that gof is a one-to-one function. Gof is one-to-one function. So we have just seen gof, how to prove that it is one-to-one. G of f one-to-one means g of x equals g of uh, y, then x should be equal to y. So gof x equals gof y, if we are able to prove x equals y, that is they both are, means the gof is one to one.
So what is gof x? G of fx, right? What is uh, gof y? G of fy. But remember, f is already 1 to 1 and g is also 1 to 1. So function f is a to b. What does it mean? It is 1 to 1. That means f 1 to 1 means if fx equals fy, x should be equal to y. If fx equals fy, x should be equal to y. This we are going to use just now. But before that, let me give you one more function, g. Now this g function, which is b to c, this function again is 1 to 1. B to c, it is again 1 to 1. What does it mean? If you put gx equals gy, x should be equal to y. X should be equal to y, right? So in place of g inside x, if I put fx, because we are dealing with gof x. Gof x is what? G of fx, g of fy. So g of something with g of something, that is fx, fy, fx, g of fx and g of fy is uh, fx equal fy, because gx equal gy is x equals y. Now fx equals to fy. So if you see here, f, uh, I just proved that fx equals fy means x equal to y, means because they, they both are one to one. So we started with gof x, gof y, and it finally proved that x equals y. And earlier I told you that is only possible when it is one to one. If g, gof x equals gof y equals gives you x equals y, this is this means that this is one to one. Please remember f and g are also one to one. Now coming to question number 14. If f and B, g are onto function, so onto means what? They are surjective. Onto function, surjective. Show that gof is an onto function. So we have already talked about onto, into a lot. But because uh, this question is totally based on onto, let me give you a brief idea about, about onto. Onto means we have two set. Every y should have a fx. Every y should have its corresponding fx and an image. That is, no value of the set B is left, is left wandering. Everything should be. That is, the second thing is, we'll not use this uh, concept, but, but there is a concept. Codomain and range should be equal. Codomain and range should be equal. Okay, now you see.
So we are going to make gof. Gof, if we take all of these and if finally we can make gof from somewhere, then it is onto, because we are starting with f and g as onto. So this is A, B, C. F function is from A to B, F function from A to B, then G function from B to C. They both are onto, remember. This is for F and this is for G. Okay. Now when this is onto, B to C is onto, that means there will be some value Z, any value Z, you can take any, any value. There will be some Z, it will have some image in B. It is onto, B to C is onto, G function is onto. So there will be some Z which will have an image. So you can write it as, say, because this is function G, G, Y. So G, Y equals Z. There will be some Z which will have some Gy. Okay, I hope you got the idea, because earlier I told you about the concept of onto when we started this question. So Z, Gy equals Z. Now come to A to B. Now I am taking function f. F function f, again there will be some value in B, there will be some value in B which will have some image in A. Every value in B will have some image on in A. So some y, if you take some y, it will have some fx in A, A. So fx equals y. So fx equals y is for onto of function f, gy equals z is for onto of B to C. So z equals gy, this is already from the second part we have taken. What is y? You can put it, put fx. So what is g of fx, which is gof x. So we started with z, then we went to gy, and with, with y we went to fx, and we put it here and we found, found gof x, and which is onto. Okay, this is all about this exercise. Thank you so much. Take care of yourself.